नमस्कार, Khelte Raho में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं हूं रुचि। टीम इंडिया Asia Cup के फाइनल में तो नहीं, जगह नहीं बना पाई, लेकिन आज उसके पास एक मौका है जीत के साथ घर वापसी का। लेकिन मुकाबला ऐसी टीम से है जिसकी गेंदबाजी ने सबको चौंका दिया है। जी हां, बात कर रहे हैं अफगानिस्तान की, जिसे हल्के में लेना भारत को अपने इस आखिरी मैच में भी भारी पड़ सकता है। क्या विराट एंड कंपनी आज के मुकाबले में कर पाएगी जीत दर्ज? जानेंगे अपने दो Cricket एक्सपर्ट्स के साथ जो हमारे शो में मौजूद हैं, Rohit Jhalani और Vineet Sexana. दोनों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में। तो चलिए शुरू करते हैं, एशिया का किंग कौन? तो वाकई में Asia Cup में टूर्नामेंट में एशिया का जो कप का सपना था इंडिया का, वो तो छठी बार बनने का सपना पूरा नहीं हो सका, लेकिन अफगानिस्तान के साथ एक आखिरी मैच को जीतकर टीम इंडिया जीत के साथ इस टूर्नामेंट से विदाई ज़रूर ले सकती है। आपको बता दें कि टीम इंडिया ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया है। यहाँ पर हमारे साथ शो में दो गेस्ट हमारे Cricket expert मौजूद हैं, रोहित और विनीत। एक बार फिर से आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। रोहित, पहला सवाल आप ही से, टीम इंडिया ने गेंदबाजी यहाँ पे चूज की है, इससे पहले दो बार बल्लेबाजी करके चेज नहीं कर पाई, क्या कहेंगे इस पे आप?
नहीं देखिए, हम लोग रिकॉर्ड देखें इस टूर्नामेंट का, सेकेंड हाफ में चेस करना बड़ा अच्छा रहा है और ड्यू फैक्टर बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है बाद में। तो इससे पहले भी दो हमने जो पहले बैटिंग करी है वो हम टॉस हार के हमें डाला गया है बल्लेबाजी के लिए, तो पहले बल्लेबा गेंदबाजी का फैसला बड़ा अच्छा है ये।
अफगानिस्तान की गेंदबाजी विनीत बहुत ज़्यादा खतरनाक है, पाकिस्तान से लेकर लंका तक सबके अगेंस्ट अफगानिस्तान की गेंदबाजी ने सबको चौंकाया है यहाँ पर। तो भारत के खिलाफ जो है, भारत की जब अगर ओपनिंग की बात की जाए तो वो भी उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है और उनकी तेज़ गेंदबाजी बहुत ज़्यादा खतरनाक है। ऐसे में टीम इंडिया को सेकेंड इनिंग में बल्लेबाजी भी बहुत संभल के करनी होगी।
बिल्कुल, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम लोग अफ़गानिस्तान को बहुत एक कम टोटल पे रोक सकें, जिससे बाद में चेस करने का ज़्यादा प्रेशर ना रहे। तो कोशिश यही होनी चाहिए कि अफ़गानिस्तान को कम से कम रन बनाने दिए जाएं।
क्या लगता है रोहित, आज जो आज की अफगानिस्तान के खिलाफ इस आखिरी मैच में ओपनिंग जोड़ी कम से कम 100 रन की पार्टनरशिप कर पाएगी?
देखिए, सौ रन तो नहीं बोलता, लेकिन मैं पहले अपने हर एपिसोड में उसमें बोल रहा हूँ अपने शो में कि हमें स्टार्ट अच्छा मिलना बहुत ज़रूरी है और तीनों मैचों में हम देखें हमें अच्छा स्टार्ट नहीं मिला है। इनिशियली पहले चार या पाँच ओवर में पहला विकेट गिरा है और जो हम बात करते हैं कि टॉप थ्री या फोर बैट्समैन है उनको खेलना पड़ेगा लास्ट तक। हरदम हमने देखा कि एक विकेट जल्दी गिरा है और टॉप थ्री जो हमारे मेन बैट्समैन हैं उनमें से एक ही खेल पाया है। एक लंबी पार्टनरशिप नहीं है टॉप मतलब ऊपर के बैट्समैन में, जो कि बहुत ज़रूरी है। लंबा स्कोर हमें करना है तो हमें ऊपर के बैट्समैन में लंबी पार्टनरशिप बहुत ज़रूरी है।
विनीत, क्या आप रीज़न मान रहे हैं कि लगातार रोहित और धवन की जोड़ी दो साल 2013 की सबसे ज़्यादा हिट ओपनिंग जोड़ी बनी, वो एकदम से फ्लॉप हुई, आप इसका क्या क्या रीज़न मानते हैं?
देखिए, एक फॉर्म वाली बात भी होती है, मतलब एक आप लगातार मैचेस खेल रहे हैं, एक आपका फ्लो बना हुआ है, तो वो इंडिया में बहुत अच्छे, जैसे अच्छे बैटिंग विकेट्स थे तो वहाँ पर उन लोगों ने बहुत अच्छी स्टार्ट्स दिए और दोनों बहुत अच्छे फॉर्म में थे। लेकिन उसके बाद हमारा जैसे साउथ अफ्रीका टूर हुआ, फिर न्यूजीलैंड टूर हुआ, ये दोनों मतलब अवे कंडीशंस हैं, नई कंडीशंस हैं, ये लोग पहले वहाँ पर ज़्यादा खेले नहीं हैं। तो स्पेशली रोहित पहले मिडल ऑर्डर बैट्समैन थे, एज अ ओपनर इन कंडीशंस में नहीं खेले हैं वो पहले, तो दोनों, और शिखर धवन ऑब्वियसली अभी नए नए ही आए हैं, तो दोनों के लिए नई कंडीशंस थी, तो एक एक्सपीरियंस भी मैटर करता है। तो इस वजह से ऐसा मतलब एक रीज़न ये हो सकता है कि जो वो उन कंडीशन में स्टार्ट नहीं दे पाए हों। और उसके तुरंत बाद हम लोग अभी बांग्लादेश आ गए, अगेन ये एक डिफरेंट कंडीशन है, मतलब बीच में जैसे होता है ना कि आपको अगर कुछ गलती हो रही है उसको रेक्टिफाई करने का भी इनको टाइम नहीं मिला है, कुछ अगर टेक्निकल फॉल्ट हो रहा हो या कुछ हो रहा हो, तो लगातार मैचेस हो रहे हैं तो थोड़ा सा मुश्किल होता है।
मतलब आपके हिसाब से कंडीशंस इतनी जल्दी जल्दी यहाँ पर चेंज हो रही हैं, उसके हिसाब से जो है वो टीम इंडिया उसके बल्लेबाज सेट नहीं हो पा रहे हैं।
जी।
रोहित, विराट की कप्तानी पर सबकी निगाह थी क्योंकि पहला टूर्नामेंट था, धोनी नहीं थे, टूर्नामेंट में कप्तानी कर रहे थे। आपके हिसाब से विराट अब तक तीन मैचों में पास हुए कप्तानी में या फेल?
देखिए, मैं तो अभी भी बोल रहा हूँ कि विराट ने इस टूर्नामेंट में बहुत अच्छी कप्तानी की है, अच्छी कप्तानी की है, अच्छी बल्लेबाजी की है और एक टीम को अच्छा नेतृत्व जो चाहिए था उसको पूरा उन्होंने स्थान को भरा है। क्योंकि हम लोग देखें यदि मैच हम मैच टू मैच जाते हैं तो हम लोग कोई मैच आसानी से नहीं हारे हैं। श्रीलंका वाला मैच बड़ा क्लोज गया है, पाकिस्तान वाला मैच बड़ा क्लोज गया है। हार की जो हमारी गलतियाँ हुई हैं, मैं फिर बोलूँगा कि हमने फील्डिंग में मेनली कैचेस, हम लोग ग्राउंड फील्डिंग अच्छी कर रहे हैं पर हमने कैचेस अच्छे मौके पे कैचेस छोड़े हैं और इवन पाकिस्तान के अगेंस्ट कार्तिक से स्टम्प मिस हुआ है, वो part and parcel of the game है, लेकिन वो जो पार्ट थे वो बड़े महँगे पड़े हैं। फील्डिंग वाला पार्ट बहुत ज़्यादा क्रुशियल पड़ा है जहाँ पर हमने मैच को खोया है।
आप हमारे साथ इस शो में बने रहिए। फिलहाल हम वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब लौटेंगे तो टीम इंडिया के हार के पोस्टमार्टम पर और भी बहुत सारी बातें होंगी।
पाकिस्तान के कब्जे में सेना के समान शाहिद अफरीदी अकेले ने मैच जिता दिया है और पूरी पाकिस्तान की टीम बधाई।
Khelte Raho में एक बार फिर से आपका स्वागत है। हमारे साथ इस शो में हमारे दो Cricket expert रोहित और विनीत दोनों हमारे साथ बने हुए हैं। विराट कोहली को पुजारा और ऋषभ पांडे दोनों को मौका देना चाहिए था क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। सोलह मार्च से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप शुरू हो जाएगा और पहला मैच हमारा पाकिस्तान के खिलाफ ही है और पाकिस्तान जब सामने होगी तो निश्चित तौर पर उसका मनोबल काफ़ी ज़्यादा ऊंचा होगा। अब बात करेगा सुनील गावस्कर की तो सुनील गावस्कर ने भी टीम इंडिया की हार पर बहुत ज़्यादा निराश दिखे और उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि अगर टीम इंडिया की परफॉर्मेंस ऐसे ही रही तो वर्ल्ड कप तो जीतना आप दो हज़ार पंद्रह का भूल ही जाइए।
बिल्कुल, देखिए बात तो गलत नहीं बोली, हमने जो फील्डिंग कर रहे हैं, जो हमने स्टैंडर्ड सेट किए थे, उसके बाद अभी हमने ग्राउंड फील्डिंग की बात नहीं कर रहा मैं, मैं हमने जो कैचेस छोड़े हैं वो हमारा वो क्लास शो नहीं करते हैं। तो कहीं ना कहीं गावस्कर जी का गुस्सा होना बिल्कुल सही है। और एक्चुअली क्या होता है कि आप अपनी टीम के लिए एक जो प्यार होता है, एक जो आपकी टीम के साथ लगाव होता है, यदि वो पूरा नहीं कर पाते तो आपको एक गुस्सा होता है, तो वो लाजमी है उनका गुस्सा अपनी जगह। और लेकिन बात बिल्कुल सही है, हमें फील्डिंग में और ध्यान देना पड़ेगा, अच्छा करना पड़ेगा।
अब विनीत, जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि यहाँ पे Asia Cup से पहले भी हम साउथ अफ्रीका हार चुके, न्यूजीलैंड हार चुके, ओपनिंग हमारी बहुत ज़्यादा ख़राब रही है। ऐसे में क्या गौतम गंभीर की दोबारा टीम में वापसी होनी चाहिए थी? संभावितों में भी नहीं थे उसके बाद वो, तो क्या Asia Cup में गौतम गंभीर को कम से कम स्क्वाड में रखना चाहिए था कि वक्त पड़ने पर आप उन्हें आजमा सकते, क्योंकि इतनी बुरी फॉर्म से तो गंभीर इस वक्त नहीं नहीं गुजर रहे हैं।
नहीं नहीं बिल्कुल, मेरा तो ये भी मानना है कि जैसे हमारे दो अवे जो भी सीरीज़ थी, साउथ अफ्रीका न्यूजीलैंड, उसमें सिर्फ दो स्पेशलिस्ट ओपनर्स गए, तो ये मतलब अपने आप में मेरे को लगता है कि बहुत बड़ी गलती है सेलेक्टर्स की, क्योंकि अगर भगवान नहीं करे अगर जैसे मैच के दिन या एक दिन पहले कुछ इंजरी हो जाती किसी ओपनर को, तो टेस्ट मैच में स्पेशली अवे कंडीशंस में ओपन कराना, मतलब आपको मेक शिफ्ट ओपनर बनाना किसी को भी वो ठीक नहीं है। तो गौतम गंभीर को लूप में तो ज़रूर रखना ही चाहिए था उनको। और जैसा आपने कहा कि जैसे अभी दोनों सलामी जोड़ी इतना अच्छा नहीं कर पा रही है, तो बीच में गंभीर को एक गेम दे सकते थे कि भाई गंभीर क्या करते हैं आप।
रोहित, सेलेक्टर से अगर बात की जाए तो आपको पता था कि आपके पास, आपके साथ जो है धोनी अनफिट चल रहे थे, आप जब आपने टीम सेलेक्ट की तो उसके पहले ही रैना भी बाहर थे, युवराज भी बाहर थे, मतलब बहुत सारे ऐसे सीनियर प्लेयर्स जिन्हें जो एशियाई पिचों पे खेलने के के आदी थे या बांग्लादेश में खेल चुके थे, बाहर थे। ऐसे में आपने पूरी की पूरी लगभग मैं मैं कहूँगी उतनी एक्सपीरियंस होल्डर टीम नहीं थी जिसको आपने Asia Cup में भेजा। क्या सेलेक्टर्स को यहाँ पे कुछ सीनियर प्लेयर्स को टीम में बना के रखना चाहिए था? युवराज का सिलेक्शन होना Asia Cup में होना चाहिए था।
देख देखिए युवराज, मैं मानता हूँ कि ऐसे ऐसे प्लेयर हैं जो कोई भी मैच कभी भी वो बदल सकते हैं। मैं आफरीदी का एग्जांपल दूंगा, पाकिस्तान के लिए पिछले दस इनिंग में वो फ्लॉप रहे, लेकिन पाकिस्तान के सेलेक्टर्स और कप्तान ने भरोसा जताया उन पर और अल्टीमेटली उन्होंने प्रूव किया अपने आप को। सेम मैं मानता हूँ युवराज भी हमारे ऐसे प्लेयर हैं जो कभी भी किसी भी मौके में किसी भी मैच का रुख पलटने में सक्षम है। और not only batting, अपने अपनी गेंदबाजी का वो जौहर दिखा चुके हैं। वर्ल्ड कप में वो मैन ऑफ the series रहे हैं, अच्छे विकेट लिए हैं, क्रूशियल टाइम पे ब्रेक थ्रू दिलाते हैं। तो मैं मानता हूं कि हमें उन्हें उन पर कॉन्फिडेंस दिखाना पड़ेगा, उन्हें कंटिन्यू खिलाना पड़ेगा। और वो ऐसे प्लेयर हैं जिन्हें आप कंटिन्यू खिलाएंगे तो अपने लय में हासिल करने के बाद वो बिल्कुल आफरीदी से खतरनाक प्लेयर मैं मानता हूँ उन्हें अभी भी। तो लेकिन कॉन्फिडेंस हमें दिखाना पड़ेगा।
विनीत, जैसे भी रोहित ने कहा, कितना इत्तेफाक रखते हैं आप उनकी बात से?
नहीं नहीं, मैं बिल्कुल पूरी तरह सहमत हूँ रोहित की बात से कि कोई भी क्रिकेटर है उसका जो बोलते हैं ना थोड़ा लीन पैच आता है हर क्रिकेटर का, एक समान परफॉर्मेंस वो नहीं कर सकता। तो जिस टाइम थोड़ा सा लीन पैच आ रहा है आपका, तो जो भी आपको ये आपको मतलब से बोलते हैं कि आपको पहचान होनी चाहिए कि कौन सा प्लेयर ऐसा है कि जो मेरे को मैच जिता सकता है। और युवराज ऐसे प्लेयर हैं जो आपको अगर वो फॉर्म में हैं तो मतलब वो कोई भी मैच आपको जिता सकते हैं। तो अगर उनका थोड़ा सा लीन पैच आया है तो I think उनको थोड़ा सा बैक करना चाहिए। और ये
और स्पेशली जब धोनी नहीं है तो मैं मानता हूँ कि युवराज का होना टीम के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि एक एक्सपीरियंस और एक मैच फिनिशर का रोल प्ले कर सकते थे युवराज।
बिल्कुल
बिल्कुल।
बिल्कुल रोहित, जो है दोनों अगर युवराज शायद यहाँ पर होते और आफरीदी की, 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 की तरह कोई नहीं एक ओवर मिला होता यहाँ पर तो शायद वो यहाँ पर इस गेम को, इस मैच को पलट सकते थे यहाँ पर। अब बात थोड़ी गेंदबाजी की भी यहाँ पे हो जाए, गेंदबाजी भी हमारी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं रही जितनी मैं उम्मीद थी, फिर भी दोनों मैचों में गे, गेंदबाज आखिरी ओवर तक मैच को डिफेंड वहाँ पर करके लेके गए, जिता नहीं पाए, लेकिन आखिरी ओवर तक अगर आपने स्कोर बोर्ड पर ढाई सौ रन बनाए हैं और वहाँ तक भी लेके जा रहे हैं तो गेंदबाजों ने भी अपना अपना काम यहाँ पे बहुत हद तक किया था।
बिल्कुल, गेंदबाजी हमारी, मैंने बोला जैसे मैच के मैच बाय मैच अपनी कंडीशंस में वो अच्छा कर रहे हैं। जडेजा, अश्विन, इवन अमित मिश्रा, अमित मिश्रा ने बहुत अच्छा स्पेल डाला लास्ट मैच में और टीम बैक को एक अच्छे स्टार्ट मिलने के बाद पाकिस्तान को जो इंडिया को कम कराया वो बड़ा क्रूशल था। तो गेंदबाजों को मैं मानता हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छा यहाँ पर परफॉर्म किया है। उनसे जो एक, उन पर एक ठप्पा लगा था साउथ अफ्रीका में और न्यूजीलैंड में कि अच्छा नहीं कर रहे हैं, उन्होंने बिल्कुल यहाँ पर हर मैच में जान लगा के बॉल डाली है हमारे गेंदबाजों ने।
विनीत, भुवनेश्वर कुमार की बात की जाए, जब आए थे तो स्विंग के सुल्तान का उनको टैग मिला यहाँ पर, उन्हें उनके उनके स्विंग दो, इन स्विंग आउट स्विंग दोनों ही बहुत ज़बरदस्त थी, काफ़ी सारे दिग्गज उनकी गेंदबाजी के कायल हो गए। लेकिन अचानक से एक जो है पिछले कुछ वक्त से एक दौर आया हुआ है कि उनकी गेंदबाजी अच्छी हो रही है, स्पेल्स में शायद वो रन कम दे रहे लेकिन विकेट्स उनको नहीं नहीं मिल रहे हैं। तो टी इसके बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को अगर ना देखें हम, अगर मेन अपने वर्ल्ड कप को देखें, वहाँ पर भुवनेश्वर कुमार को क्या आप देखते हैं?
देखिए अब जैसे मैंने पहले युवराज के लिए कहा कि भाई ये कैप्टन को ये रिलाई मतलब उसका क्या विजन है एक प्लेयर के बारे में कि क्या जैसे युवराज हैं कि भाई वो आपको जिता सकते हैं कि नहीं जिता सकते हैं, तो आप कितना उनको बैक कर रहे हो। सिमिलरली से भुवनेश्वर कुमार उनको काफ़ी बैक कर रहे हैं क्योंकि विकेट्स नहीं मिल रहे हैं उनको। और अगर देखें तो इकॉनमी भी उनकी ऐसी नहीं कि बहुत चार या साढ़े चार हो, मतलब इकॉनमी भी उनकी हायर साइड पे ही है, लेकिन उनको बैक कर रहे हैं। तो ये शायद धोनी का ऐसी उम्मीद होगी कि भाई जैसा जब भुवनेश्वर ने जब अपना डेब्यू किया था और जिस टाइम स्टार्टिंग में बॉलिंग करी थी, स्विंग भी कर रहे थे बॉल को, विकेट्स भी ले रहे थे, तो वो उनका वापस वैसा दौर आ जाएगा उनका। तो मतलब अभी जिस ढंग से वो गेंदबाजी कर रहे हैं तो नई बॉल से आपको वाइट बॉल में तो विकेट निकालने बहुत ज़रूरी है और वो हम लोग उसमें नाकाम रहे हैं। तो इस बारे में I think ये इस टाइम इंट्रोस्पेक्शन का टाइम है।
सोचना होगा कि इस, इस बारे में क्या क्या करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
रोहित, आप भी कुछ कहना चाह रहे हैं?
बिल्कुल, देखिए मैं अपन भुवनेश की यदि एनालाइज करते हैं, जब भुवनेश नए एज ए नए गेंदबाज जब उन्होंने डेब्यू किया या जब आए थे, उस समय वो मैक्सिमम ओवर्स नई बॉल से डाल रहे थे। जो प्लस पॉइंट था कि वो पहले अपने आठ नौ ओवर्स या दस ओवर के, इवन धोनी ने दस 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 ओवर उन्होंने कंटिन्यू करवाए हैं, तो बिल्कुल नई गेंद से उन्होंने बिल्कुल नए सारे ओवर डाले हैं।
बिल्कुल बिल्कुल,
अभी जो प्रॉब्लम हो रही है, नई गेंद से अच्छा डाल रहे हैं, विकेट ऐसा नहीं है कि विकेट लेने नहीं जा रहे या विकेट नहीं मिल रहे, कैचेस भी छूट रहे हैं उनकी बॉलिंग पे, तो वो भी एक पॉइंट है।
कोई पॉइंट हो सकता है।
लेकिन जो वो मार खा रहे हैं वो उनके बाद के ओवर्स में वो अच्छा नहीं डाल पा रहे हैं, तो उन्हें लेकिन यदि इस स्टैंडर्ड पे खेलना है, अपने आप को स्टैब्लिश करना है, तो उन्हें पुरानी बॉल से बॉल डालना पड़ेगा, बीच के स्पेल्स में आके विकेट निकालने जाना पड़ेगा और अच्छा यूज़ करना पड़ेगा पुरानी बॉल को भी। ओनली नई बॉल से आप पूरे दस ओवर डालें ऐसा हर बार नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि यहाँ पर हम दो बॉलर से खेल रहे हैं, दो मीडियम पेसर से खेल रहे हैं, तो आपको स्लॉग ओवर्स में बॉल डालना पड़ेगा।
हर बार ऐसा
उस समय अपनी कंडीशंस को यूज़ करना आना पड़ेगा भुवनेश्वर को।
रोहित, हम हर शो में स्लॉग ओवर्स की का जिक्र हमेशा करते हैं क्योंकि शायद ये जो है हर मैच में टीम इंडिया की कमजोरी बनकर सामने आती है। तो स्लॉग ओवर्स के लिए यहाँ पर चाहे कप्तान की बात करें, चाहे हम गेंदबाजों की बात करें, ऐसी क्या स्ट्रेटजी हो, यहाँ पे होनी चाहिए? यॉर्कर सबको दिखते ही नहीं है स्लॉग ओवर्स में और वहीं पर जो है टीम इंडिया की जम, जम की पिटाई भी होती है।
देखिए बिल्कुल मैं एग्री कर रहा हूँ आपसे कि हम स्लो ओवर्स में अभी अच्छा नहीं डाल रहे हैं, और हम ही नहीं, मतलब वर्ल्ड की अच्छी अच्छी टीमें इतना अच्छा नहीं कर पा रही स्लॉग ओवर्स में। इससे पहले वाले मैच देखें, पाकिस्तान श्रीलंका या श्रीलंका पाकिस्तान की बैटिंग का देखें तो लास्ट में पिटाई हो रही है, लेकिन उनके पास एक एक या दो गेंदबाज ऐसे हैं जो उसमें अच्छा ओवर डालते हैं, अच्छा एक प्लानिंग से बॉल डालते हैं। हम लोग जो मिस कर रहे हैं वो शायद वो प्लानिंग मिस कर रहे हैं कि हम उस प्लानिंग पे बॉल डाल पा रहे हैं या नहीं डाल पा रहे हैं। अच्छे, और समी मैं मानता हूँ कि वो मैच बाय मैच इंप्रूव कर रहे हैं और स्लो ओवर्स में भी अच्छा बॉल डाल रहे हैं, वो स्लो ओवर वन और यॉर्कर्स का अच्छा यूज़ कर रहे हैं वो। तो ऐसे ही है कि धीरे धीरे हमें इंप्रूव करना पड़ेगा और प्लानिंग से बॉल डालना पड़ेगा।
बिल्कुल, बहुत जल्दी रोहित इम्प्रूव करना पड़ेगा क्योंकि वर्ल्ड कप बहुत ज़्यादा दूर नहीं है और उसकी तैयारियां जो है अगर अभी से नहीं की गई तो शायद डिफेंडिंग चैंपियन टीम इंडिया अपने खिताब को नहीं संभाल के रख पाएगी। विनीत, आपसे एक आखिरी सवाल, आज के मैच में क्या भारत जीत के साथ इस टूर्नामेंट से विदाई ले पाएगा?
बिल्कुल, मुझे पूरी उम्मीद है कि भारत जीतेगा।
मैच एक तरफा जाएगा या सिक्सटी फोर्टी?
Sixty forty.
Sixty forty. चलिए, आप दोनों का इस शो में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद यही करते हैं कि टीम इंडिया आज के इस मैच में जीत दर्ज करे और जीत के साथ जो है घर वापसी करे। फर्स्ट इंडिया पर खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, आप देखते रहिए देश और प्रदेश की बाकी तमाम खबरें।